Hello friends, welcome to my channel My Unique Academy. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे character sketch of Major Sergius Sarnaff. मैंने आपको Arms and the man पढ़ाया था, ओके, जो कि एक प्ले था और उसको किसने लिखा था? जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने। तो उसमें मैंने आपको तीन कैरेक्टर बता दिए थे, ब्लंसली का कैरेक्टर, रैना पेटकॉफ का कैरेक्टर और एक कैरेक्टर मैंने आपको बताया था लूका का। ओके, तो तीन इंपॉर्टेंट कैरेक्टर बता दिए थे। एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर और कभी-कभी पूछ लिया जाता है Major Sergius Sarnaff का। ओके, तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, लेकिन वीडियो शुरुआत करने से पहले या शुरू करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट आप सभी से करना चाहता हूँ। देखिए, ये सब वीडियो जो मैं बनाता हूँ आपके लिए फ्री है, मैंने कभी किसी से कुछ मतलब ऐसा पेड नहीं किया और ना ही करूँगा। आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा एक चैनल है ऑनलाइन स्टडी बाय विशंबर, एक नया चैनल बनाया, वहाँ पर भी इंग्लिश से रिलेटेड और जीएस से रिलेटेड वहाँ पर भी वीडियोज़ आती हैं, तो उसको भी आप लोग सब्सक्राइब कर लें। ओके, एक रिक्वेस्ट है सभी भाइयों और बहनों से जो भी देख रहे हैं, ठीक है, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। बस इतना सी, इतनी सी बात थी। चलिए अब हम लोग शुरुआत करते हैं। Arms and the man, George Bernard Shaw. Okay, character sketch of Major Sergius, या इसको अगर इसका पूरा नाम कहें तो Major Sergius Sarnaff. मेजर इसके, इसको इसलिए बोला जाता है क्योंकि एक सेना में मेजर के पद पर था। ओके, और Sergius Sarnaff इसका नाम था। तो देखिए, कोई भी कैरेक्टर लिखते हैं तो मैंने आपको बताया था, पहली हेडिंग आपको डालनी रहती है इंट्रोडक्शन और लास्ट वाली कंक्लूजन, ये दो हेडिंग आपको डालनी ही डालनी है और बीच में आप कुछ उसकी विशेषताएं हैं वो लिख दीजिए। ओके, तो जब हम कैरेक्टर पढ़ेंगे, देखिए मैं लाइन बाय लाइन समझाऊंगा भी एक एक वर्ड की मीनिंग। ओके, तो बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। पहला यहाँ पर इंट्रोडक्शन मैंने डाला मान लीजिए, फिर आपको क्या लिखना है, Major Sergius Sarnaff is an important character of the play. Major Sergius इस प्ले का यानी इस नाटक का एक इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर है। कैरेक्टर का मतलब होता है पात्र या चरित्र आप कह सकते हैं। ओके, जैसे मतलब जैसे प्ले में कैरेक्टर होते हैं ना, कोई हीरो का रोल अदा करता है, कोई विलन का, तो ऐसे Major Sergius Sarnaff एक कैरेक्टर है इस प्ले का। He is the future future husband of Raina, और रैना का ये क्या है, भविष्य वाला पति है। भविष्य वाला पति मतलब होने वाला पति, आप कह, कह नहीं सकते, मतलब जैसे सगाई वगाई हो जाए तो आप कहते हैं कि ये इनके होने वाले पति हैं। ओके, तो he is the future husband of Raina, यानी रैना मैंने आपको बताया था जो कि इस प्ले की हीरोइन है। ओके, तो रैना का ये होने वाला पति, लेकिन उससे शादी हो नहीं पाती, बस होने वाला है। As compare to Bluntschli he has contrasting and opposite qualities. अगर ब्लंसली, ब्लंसली मैंने आपको बताया था, इसका कैरेक्टर भी बता दिया है, तो अगर ब्लंसली से इसकी तुलना करें तो ये उसके एकदम विपरीत है। ओके, देखिए क्या कह रहा है, एज़ कंपेयर टू ब्लंसली, यानी ब्लंस, ब्लंसली से बोलने में प्रॉब्लम होती है, नाम ही वैसा है। ब्लंसली से तुलना करने पर he has contrasting and opposite, contrasting and, and opposite का मतलब विपरीत, क्वालिटीज़ का मतलब गुण, यानी इसके जो गुण हैं, इसके जो, इसका जो स्वभाव है वो एकदम विपरीत है अगर हम ब्लंसली से इसकी तुलना करें तो। फिर देखिए अल्टीमेटली मतलब अंततः, यानी अंत में, ही इज़ आल्सो कन्वर्टेड, ये बदल जाता है यानी कन्वर्ट हो जाता है to the philosophy of Captain Bluntschli, Captain Bluntschli के दर्शन में। फिलॉसफी का मतलब क्या होता है, दर्शन, यानी अंततः ये कैप्टन ब्लंसली के प्रभाव में आ जाता है। कहने का मतलब उसके जैसे गुण को मतलब ये अपना लेता है, उसके जैसे विचारों को अपना लेता है। ओके, फिलॉसफी का मतलब क्या होता है, विचार या फिर दर्शन आप कह सकते हैं। तो अंततः ये ब्लंसली के विचारों को सही मानता है और उसको अपना लेता है, अपने जीवन में उतार लेता है। तो ये पहली हेडिंग आपको इंट्रोडक्शन लिखनी है। फिर दूसरी हेडिंग है, यहाँ पर आप देख लीजिए, हैंडसम एंड रोमांटिक। आप हेडिंग को चाहें तो आगे पीछे कर सकते हैं, लेकिन बीच वाली हेडिंग आगे पीछे कीजिए। इंट्रोडक्शन पहले लिखिए, वो तो पहले पर ही रहेगी, उसको आगे पीछे नहीं करना, और लास्ट में कंक्लूजन। ओके, बाकी आप बीच वाली जो है आगे पीछे कर सकते हैं, जैसे हैंडसम एंड रोमांटिक चाहें तो आप बाद में लिख सकते हैं, पहले ब्रेव सोल्जर लिख दीजिए, इसमें आप कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर है handsome and romantic. Handsome romantic मतलब खूबसूरत है और रोमांटिक मिजाज का है। देखिए Major Sergius Sarnaff is very handsome and lofty bearings, बहुत ही हैंडसम है एंड लॉफ्टी बेयरिंग्स, लॉफ्टी मतलब बुलंद या फिर ऊंचा, और और बेयरिंग का मतलब होता है, बेयरिंग का मतलब होता है आचरण या व्यवहार, यानी इसका व्यवहार बहुत अच्छा है, ऊंचा है, बुलंदी वाला व्यवहार है। जैसे होता ना भाई, बहुत लोग मिलते हैं तुरंत नमस्ते, जय राम, हाँ, जो कुछ भी कहते हैं। ओके, तो इसका जो व्यवहार है, बेयरिंग का मतलब क्या होता है व्यवहार, लॉफ्टी का मतलब होता है ऊंचा। तो ये हैंडसम तो है, साथ ही साथ इसका व्यवहार भी बहुत ही अच्छा है। लॉफ्टी बेयरिंग्स का मतलब बुलंद व्यवहार या फिर आचरण। आगे है ही स्टाल, मतलब ऊंचा है यानी कि लंबा है, हाइट इसकी अच्छी है। George Bernard Shaw described him as a romantic and handsome person. George Bernard Shaw यानी कि शॉर्टकट में इनको जी बी शॉ कहते हैं, तो इन्हें इन्होंने इसको एक रोमांटिक और हैंडसम व्यक्ति के रूप में वर्णित किया है, यानी इसका वर्णन किया है। ओके, डिस्क्राइब का मतलब वर्णन किया है एज अ रोमांटिक, एक रोमांटिक और हैंडसम पर्सन की तरह, रोमांटिक और हैंडसम व्यक्ति की तरह जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने इसका वर्णन किया है। His behaviour towards Raina is that of the romantic young of the age, यानी कि इसका व्यवहार जो है रैना के प्रति वो एक रोमांटिक वाला व्यवहार है। जैसे आप मतलब अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा समझाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम रही। जैसे मान लीजिए आप जब नौजवान हो जाते हैं ना तो आपका व्यवहार बदल जाता है, प्यार मोहब्बत वाला व्यवहार ना, तो वही यहाँ पर कह रहा है कि भाई इसका रैना के प्रति जो व्यवहार है वो प्यार मोहब्बत वाला व्यवहार है। देखिए romantic, romantic young of the age, यानी कि जब आप उस एज में पहुंच जाते हैं, यंग वाले एज में, नौजवानी वाले, ओके, तो उसमें क्या व्यवहार करते हैं, ओके, तो वही वाला इसका व्यवहार रैना के प्रति है। अब कुछ सेंटेंस ऐसे होते हैं जिसका एग्जैक्ट मीनिंग नहीं निकल पाता, लेकिन अर्थ आप समझ सकते हैं। ही रिमेन्स, वो रहता है in high spirits. High spirits का मतलब जोश में, उत्साह में, शान में आप कह सकते हैं। ओके, हाई स्पिरिट्स का मतलब शान में या वैभव में, थोड़ा जैसे प्रतापी नहीं होते भाई कि नीचा झुकना नहीं है, झुकेगा नहीं अब, ओके, ऐसा आपने देखा होगा एक फिल्म में झुकेगा नहीं साला बोलता है, उसमें झुकेगा नहीं साला। तो बेसिकली वो हमेशा हाई स्पिरिट्स में रहता है, यानी शान से रहता है। His figure is suited to the part he plays, इसका जो फिगर है वो उस पार्ट को सूट करता है जिसको ये प्ले करता है। मतलब जो रोल इसको दिया है G B Bernard Shaw, G G B Shaw ने जो रोल इसको दिया है उस रोल पे बहुत खरा उतरता है, यानी सूट करता है। जैसे होता नहीं भाई, आप शक्ति कपूर को अगर हीरो ले ले लोगे तो हीरो लगेगा, वो तो गुंडा है, गुंडा ही रहेगा। ओके, तो ठीक इसी प्रकार यहाँ पर यह कहा गया कि भाई इसको जो रोल दिया गया था ये उस पर एकदम जंचता है, फिट बैठता है। वही लिखा, his figure is suited to the part he plays, यानी जो पार्ट वो प्ले करता है वो इस पर सूट करता है। तो दो हेडिंग आपको समझ में आ गई, इंट्रोडक्शन, हैंडसम एंड रोमांटिक। अब फिर एक है ब्रेव सोल्जर, मतलब एक सिपाही था, मैंने बताया था मेजर था। ओके, ए ब्रेव एक बहादुर soldier. Major Sergius is a brave soldier, एक बहादुर सिपाही है। It is on account of his bravery that makes the cavalry charge that the memorable battle at Sliventiza. अब देखिए यहाँ पर एक वर्ड आया, पहले इसको समझ लीजिए। स्लिवेंटिजा मतलब ये एक युद्ध हो रहा था, मैंने आपको पढ़ाया था, आप समरी पढ़ लीजिए, मैंने आपको ये पूरा समरी पढ़ाया है, नौ पार्ट आए हैं टोटल। तो स्लिवेंटिजा में युद्ध हो रहा था, तो उसमें ये क्या करता है, अपनी अश्व उससे क्या बोलते हैं, घुड़सवार वाली सेना जो घोड़े पर बैठ बैठती है सेना, तो उस सेना को लेकर के ये आगे बढ़ गया दुश्मन, यानी तोप के आगे चला गया लड़ते हुए। सोचिए सामने से तोप आ रही है, मैं समझा देता हूँ फिर पढ़ाता हूँ। सामने से तोप आ रही है, बैटरी का मतलब होता है तोप, सामने से तोप आ रही और ये खाली हाथ जा रहा है, एक प्रकार से घोड़े से लड़ने जा रहा है, तो ये इसकी बहादुरी को दर्शाता है। ओके, सिल्विंटजा का जो युद्ध हुआ था, ये देखिए कैवलरी का मतलब क्या होता है, कैवलरी चार्ज का मतलब होता है घुड़सवार सेना या अश्वारोही सेना, उसको ये ले करके और तोप के आगे चला जाता है लड़ने तलवार से। अब सोचिए वो तोप से शत्रु लोग यानी कि जो दुश्मन है वो तोप से इसको डिफीट करना चाहते हैं और ये तलवार लेकर जा रहा है लड़ने उससे, तो ये एक दिखाता है कि ये ब्रेव सोल्जर है। ओके, अब हम लोग पढ़ते हैं, देखिए शुरुआत से फिर से पढ़ लेते हैं। Major Sergius is a brave soldiers, ये एक बहादुर सैनिक है। It is on account of his bravery, ऐसा इसकी बहादुरी के कारण कहा जाता है, ऐसे नहीं कह दिया गया कि ब्रेव है। It is on account of his bravery, ऐसा इसकी बहादुरी के कारण कहा जाता है। That he makes, जो दिखाता है यानी वो करता है, द कैवलरी चार्ज यानी घुड़सवार सेना को, घुड़सवार सेना को मतलब आगे कर देता है, उसका नेतृत्व खुद करता है। That the memorable battle at Slivnitsa, उस यादगार बैटल का मतलब युद्ध में, ऑफ स्लिविंटजा यानी स्लिविंटजा में जो युद्ध हो रहा था उस युद्ध में ये अपनी घोड़ा, अपनी मतलब अपने घोड़े को या अपनी घुड़सवार सेना को नेतृत्व करते हुए आगे आगे लेकर जाता है और दुश्मनों को चकमा दे जाता है, जीत भी इसको मिलती है। ओके, तो ये मेमोरेबल जीत थी, मतलब यादगार जीत थी। तो इससे साबित होता है कि जो इसका, इससे साबित होता है कि ब्रेव सोल्जर था। ओके, फिर आगे है no one would have taken the courage. अब देखिए no one would have taken the courage, किसी के पास इतना साहस नहीं था ऑफ अटैकिंग, अटैक करने का, द बैटरी मतलब तोप खाने पर, तोप वाली जो बंदूकें वगैरह थी वो आगे लगी थी दुश्मनों की, और ये उसके सामने चला गया अपनी घुड़सवार सेना लेकर के। तो किसी में इतना साहस नहीं था कि वो तोप पर अटैक करे, with the help of cavalry, घुड़सवार की मदद से, यानी अश्वारोही सेना की मदद से यहाँ हेल्प होगा। ओके, हेलो नहीं हेल्प होगा। तो घुड़सवार सेना वाली सॉरी अश्वारोही सेना की मदद से किसी तोप पर अटैक करे, ऐसा और किसी में साहस ही नहीं था। सोचिए अब भाई आगे से तोप चल रही है और आप खाली हाथ मतलब ऐसे ही चले जाएंगे, बंदूक भी नहीं आपके पास, गोलियां भी ख़त्म हो गई थी, मैंने आपको बताया था जब ये पढ़ाया था, गोलियां भी ख़त्म हो गई थी, फिर भी ये चला गया था।
He looks romantically towards war, war को, वार की, वार के प्रति एक रोमांटिक भावना से देखता है। ओके, वार को एक रोमांटिक भावना से देखता है। He thinks that the war has a grandeur and heroism attach to it. And होगा यहाँ पर बीच में ए डी जो लिखा है एंड होगा। ही थिंक्स, वो सोचता है दैट की वार हैज़ ए ग्रैंडर, कि वार में क्या होता है, एक श्रेष्ठता होती है, एक वैभव, एक शान है। वार क्या है, एक शान का प्रतीक है, एक वैभव का प्रतीक है। And heroism attach to it, और ये इससे जुड़ा हुआ है, यानी एक हीरो जैसा, वैभव जैसा है और ये इससे जुड़ा हुआ है। यानी कि ये मेजर Sergius कहता था कि वार हमसे अलग नहीं, हम इससे जुड़ा है, अटैच्ड है। Okay, he joins army not to earn bread, उसने आर्मी को ज्वाइन किया था ब्रेड के लिए नहीं, ब्रेड का मतलब रोटी, यानी कि पैसे के लिए उसने आर्मी नहीं ज्वाइन किया था, but to earn glory and honour, बल्कि शान और वैभव, सम्मान प्राप्त करने के लिए उसने आर्मी ज्वाइन किया था। यहाँ पर है ब्रेड, तो ब्रेड का मतलब रोटी, तो रोटी के लिए अब भाई रोटी थोड़ी ना वहाँ मिलती, वहाँ पर आपको पैसे दिए जाते हैं, तो उसने आर्मी पैसे के लिए नहीं ज्वाइन किया था। ब्रेड का मतलब यहाँ पर धन कह लीजिए, ओके, पेमेंट आप वेतन कह सकते हैं। उसने शान और सम्मान के लिए आर्मी ज्वाइन किया था। ये तीसरा पॉइंट हो गया। अब छोटे छोटे पॉइंट है, ओके, ये जैसे वेरी इम्पेशेंट, इम्पेशेंट का मतलब होता है बहुत ही अधैर्यवान, यानी कि अधैर्यवान का मतलब क्या होता है, जैसे कहते नहीं धैर्य रखो, तो ये धैर्य नहीं रखता था, बहुत उतावला रहता था। ओके, तो इम्पेशेंट का मतलब क्या है, उतावला या अधैर्यवान। Sergius is very impatient, ये बहुत अधैर्यवान था या उतावला था। He can not wait for a for long getting the end, ये समाप्त होने का इंतज़ार नहीं करता था, मतलब बहुत ज़्यादा किसी चीज़ का इंतज़ार नहीं करता था। He can not wait, ये वेट नहीं कर सकता था, इंतज़ार नहीं कर सकता था। For long getting the end, यानी कि लंबे समाप्ति का, लॉन्ग का मतलब लंबा, गेटिंग का मतलब होने, यानी the end का मतलब समाप्ति, यानी किसी चीज़ के समाप्त होने का इंतज़ार नहीं करता था। अब समाप्त होने का इंतज़ार क्या करता था, क्या नहीं करता था, ये आगे लाइनों में बताया गया, तब आपको समझ में आ जाएगा। आगे पढ़ूंगा, देखिए। He dreams of getting military honours, वो सपना देखता है। ड्रीम्स ऑफ का मतलब ही ड्रीम्स, वो सपना देखता ऑफ के बारे में, गेटिंग मिलिट्री ऑनर्स यानी मिलिट्री ऑनर्स पाने के बारे में। गेटिंग का मतलब पाना या फिर होना। वो सोचता है कि हमें मिलिट्री ऑनर्स मिलेगा, यानी कि सौर सम्मान मिलेगा, वीरता चक्र मिलेगा। एंड हैविंग फेल्ड, और फेल हो जाने पर ही रिजॉइंस his post, वो अपनी पोस्ट को रिजाइन, यहाँ रिजॉइन होगा, रिजाइन होगा। ओके, त्याग पत्र देना, रिजाइन होगा। ओके, वो अपनी पोस्ट को त्याग पत्र दे देगा। कहने का मतलब वो इतना उतावला था, इतना, इतना धैर्यवान था कि युद्ध के समाप्त होने के बारे में खुद ही पहले डिसीजन ले लेता था। युद्ध अभी समाप्त भी नहीं हुआ कि वो सोचने लगा कि अगर हम जीत गए तो हमको सौर सम्मान मिलेगा, सेना वाला सम्मान मिलेगा, ऑनर मिलेगा, पुरस्कार मिलेगा, और अगर हार गए तो हम अपनी पोस्ट को रिजाइन कर देंगे। ओके, तो इतना उतावला था कि युद्ध समाप्त नहीं हुआ, लेकिन वो नेगेटिव और पॉजिटिव विचारों को सोचने लगा। तो वही यहाँ पर चीज़ वर्णन की गई है। ओके, देखिए, ही ड्रीम्स, वो सपना देखता था ऑफ गेटिंग मिलिट्री ऑनर्स, कि हमको मिलिट्री ऑनर्स मिलेगा, यानी कि सैनिक सम्मान मिलेगा। एंड हैविंग फेल्ड, और फेल हो जाने पर यानी युद्ध में अगर हार गए, ही ही रिजाइंस, ये रिजॉइंस नहीं होगा, रिजाइंस होगा, तो वो उसको त्याग पत्र दे देगा अपनी पोस्ट को। Petkoff also complains about his drawbacks of Sergius, यानी कि पेटकॉफ जो है, मेजर पेटकॉफ, वो इसके इन दो कमियों को, इन दो कमियों की शिकायत भी करते हैं। ड्रॉबैक्स का मतलब कमी, कंप्लेंस का मतलब शिकायत करना। तो मेजर पेटकॉफ भी इससे कहते हैं भाई ये तुम्हारी बहुत बड़ी कमी है कि तुम युद्ध समाप्त यानी किसी चीज़ के समाप्त होने का वेट नहीं करते, पहले ही डिसीजन ले लेते हो कि ये होगा तो वो हो जाएगा, वो होगा तो वो हो जाएगा। अरे पहले युद्ध समाप्त तो होने दो। ओके, वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो रही क्योंकि समझाता हूँ ज़्यादा ना, ये मेरी ऐसी हैबिट है समझाने की, तो सॉरी उसके लिए। बट आप चाहें तो थोड़ा सा मतलब बढ़ा करके, स्पीड बढ़ा करके भी देख सकते हैं। His virtues, virtues का मतलब होता है गुण, यानी उसके अच्छे गुण कौन कौन से थे। देखिए, he is greatly चिवलरस, वो बहुत महान सभ्य था, यानी कि ग्रेटली सिविलरस का मतलब होता है सभ्य या सुसम्य, शिष्ट। ओके, जैसे कि कहते हैं ना ये, ये लड़का बहुत संस्कारी है, तो सिविलरस का मतलब होता है सुसम्य या शिष्ट या संस्कारी आप कह सकते हैं। He behaves Raina in very chivalrous manners, यानी कि वो रैना से बहुत ही संस्कारी मैनर में बात करता है, यानी संस्कारी तरीके से बात करता है, शिष्ट तरीके से, अच्छे तरीके से बात करता है। When Louka feels insulted, जब लूका को बेइज्जती महसूस होती है, ही ओपनली एक्सेप्ट हर, तो वो ओपनली यानी खुले रूप से उसको स्वीकार कर लेता है। यानी कि जब मैंने आपको बताया था कि जब सब लोग को पता चल जाता है कि Sergius लूका से प्यार करता है, तो लूका उस समय अपने आप को इंसल्टेड महसूस करती है कि सब लोग को पता चल गया, तो ये सबके सामने आता है और उसको गले लगा लेता है लूका को, ओपनली मतलब अपना प्यार व्यक्त कर देता है कि हाँ मैं करता हूँ प्यार।
और वो कहता है, ही हिमसेल्फ सेज, वो स्वयं कहता है, a gentleman has no right to hurt women under any circumstances. किसी भी परिस्थिति में एक व्यक्ति को किसी औरत का अपमान करने की इजाज़त नहीं है। ओके, वो कहता है एक जेंटलमैन हैज़ नो राइट, यानी कि व्यक्ति को, यानी एक आदमी को अधिकार नहीं है, टू हर्ट मतलब चोट करने की, यानी कि दुखी करने की, ए वुमेन मतलब एक औरत को, अंडर एनी सर्कमस्टांसेस किसी भी परिस्थिति में। कहता है किसी भी परिस्थिति में कोई भी आदमी किसी औरत को परेशान करने का, चोट करने का, दुखी करने का अधिकारी नहीं, यानी उसको कोई अधिकार नहीं कि किसी लड़की को ठेस पहुंचाए। And he maintain that attitude throughout, और पूरी ज़िंदगी भर वो इस अपने एटीट्यूड को, इस रवैयों को, इस बात को फॉलो करता है। ओके, अगर भाई फॉलो क्यों करता है? क्योंकि उसने लूका को अपना लिया था। अगर वो अप-, ना अपनाता तो इसका मतलब उसने लूका को दुखी कर दिया, लेकिन वो दुखी नहीं करता, अपना लेता है। तो इसीलिए वो हम कह सकते हैं कि पूरे जीवन में फॉलो करता है इस चीज़ को। तो गुण हमने पढ़ लिए। अब यहाँ वाइसेस मतलब उसके कुछ अवगुण यानी कमियाँ उसकी कुछ थी। He is very intemperate and unbalanced, बहुत ही आप कह सकते हैं इंटेम्परेट का मतलब होता है, यहाँ एक वर्ड आया बहुत ही अच्छा वर्ड है, इंटेम्परेट का मतलब होता है बहुत ही बेलगाम, या जैसे आप कहते हैं मतवाला, मतलब जिधर मन कहा उधर चल दिया, किसी से कोई लेना देना नहीं, तो बहुत ही बेलगाम था, किसी का उस पर कोई लगाम नहीं था। ओके, अनबैलेंस्ड का मतलब बहुत ही असंतुलित था। मैंने कहा ना कि नेगेटिव पॉजिटिव हमेशा सोचता था, एक बैलेंस बना करके नहीं चलता था। अब देखिए यहाँ एक कंडीशनल सेंटेंस है जो कि हैड से स्टार्ट हुआ है। Had he not have been suffering from these two drawbacks, अगर उसके अंदर ये दो कमियाँ ना होती, ड्रॉबैक्स का मतलब कमियाँ, कौन कौन सी कमियाँ, इंटेम्परेट एंड अनबैलेंस्ड, अगर उसके अंदर ये दो कमियाँ ना होती, देखिए हैड का मतलब इफ़, यहाँ पर हैड का मतलब क्या है, इफ़, यदि, he had not been suffering from these two drawbacks, अगर वो इन दो कमियों से ना जूझ रहा होता, मतलब उसके पास अगर ये दो कमियाँ ना होती, he would have not suffered in the defeat in life, तो जीवन में कभी असफल नहीं होता। ओके, तो जीवन में कभी उसको कोई डिफीट नहीं मिलती। लेकिन ये इसकी दो कमियां थी कि ये उतावला था, तो इसलिए कभी-कभी ये हार भी जाता था, परेशान हो जाता था बाद में, क्योंकि ये बहुत उतावला था। फिर ये देखिए his intelligence and common sense, यानी कि वैसे तो इसके जितने भी पात्र हैं Arms and the man के, सभी इसको बेवकूफ़ समझते हैं, चाहे रैना की बात करें तो रैना भी इसको बेवकूफ़ समझती है, ब्लंसली तो इसको समझता ही बेवकूफ़, लेकिन वास्तव में बेवकूफ़ नहीं था। ओके, देखिए although every character of the play, हालांकि सभी कैरेक्टर इस प्ले के काल्स हिम ए फूल, इसको मूर्ख कहते हैं, यानी कि जितने भी कैरेक्टर्स हैं वो सभी लोग सर्जियस को फूल कहते हैं, मूर्ख कहते हैं। Yet he can not be denied the quality of intelligence and common sense, लेकिन फिर भी हम इनकार नहीं कर, कर सकते कि इसके पास इंटेलिजेंस और कॉमन सेंस के क्वालिटी हैं, यानी कि कॉमन सेंस है इसके पास और इंटेलिजेंस यानी बुद्धिमत्ता भी है। हम इनकार नहीं कर सकते। डिनाइड का मतलब इनकार करना, यानी कि हम इनकार नहीं कर सकते कि भाई इसके पास नहीं है, है ओके। भले ही वो लोग कहते हैं, पात्र जितने भी हैं इस प्ले के, वो कहते हैं कि ये मूर्ख है, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि वो मूर्ख नहीं। कैसे, अभी आगे उदाहरण देगा। व्हेन द स्मेल्स ऑफ, अभी देखिए बहुत अच्छी लाइन है, व्हेन जब the smells of some affair between Raina and Bluntschli, जब इसको कुछ स्मेल्स आती, गंध आती है, सम अफेयर कुछ अफेयर की, between Raina and Bluntschli, Raina और ब्लंसली के बीच, यानी कि जब थोड़ी सी गंध आने का मतलब कोई गंध थोड़ी ना आएगी, यानी कि जब इसको रैना और ब्लंसली के प्यार के बारे में कुछ थोड़ा बहुत पता चलता है, ओके, तो वही चीज़ यहाँ पर कहा है गंध आना। गंध आने का मतलब इनके अफेयर के बारे में, प्यार वार के बारे में जब इसको थोड़ा बहुत पता चलता है, ही अटर्स, तो कहता है द फॉलोइंग सेंटेंस, ये लाइन, कौन सी लाइन, अब आगे देखिए इस लाइन को कहता है, would you Bluntschli have come here if nothing had passed between you and Raina. Bluntschli, Bluntschli ऐसे कहता है, जब ब्लंसली अपनी, ब्लंसली एक प्रकार से कोट देने वापस जाता है, ओके, रैना के घर, उसके पिता का कोट देने वापस जाता है ब्लंसली, तो सर्जियस ब्लंसली से कहता है would you have come here, क्या तुम यहाँ आए हो, if nothing had passed between you and Raina, अगर तुम्हारे और रैना के बीच कुछ नहीं हुआ था तो तुम यहाँ आए हो except at muzzle of your pistol, सिर्फ अपने पिस्टल के मजल के लिए। मजल का मतलब होता है नाल, मुख, आप कह सकते हैं, जैसे पिस्टल जो नाल होता है इसके ऊपर कुछ ढक्कन होता है लगाने वाला। तो वो पूछता है ब्लंसली से सर्जियस कि अगर तुम्हारे और रैना के बीच में कुछ नहीं तो क्या तुम यहाँ सिर्फ अपनी पिस्टल की मजल लेने आए हो, यानी वो भूल गया था, तो पूछता है कि क्या तुम सिर्फ उसी के लिए आए हो। तो ऐसा क्यों पूछता है, क्योंकि उसको स्मेल आ गई थी कि इन दोनों के बीच कुछ है, तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि वो मूर्ख नहीं है। He clearly shows that he can not has those qualities. इससे साबित होता है कि इसके पास दोज टू क्वालिटी, यानी कि ये दोनों क्वालिटी हैं। ओके, ही क्लियरली शोज, वो साफ साफ दिखाता है दैट कि ही हैज़, उसके पास है दोज क्वालिटीज़, ये सारी क्वालिटीज़।
अगर मूर्ख होता तो इसको कैसे पता चलता कि इन दोनों में कोई अफेयर है, तो ये सवाल पूछता ही नहीं। उसको शक हो जाता है कि इन दोनों में कुछ हुआ था उस रात ब्लंसली और रैना के बीच, तभी वो पूछता है कि क्या तुम सिर्फ अपनी पिस्टल की मजल लेने आए हो, मजल का मतलब मैंने आपको बताया, या फिर कुछ हुआ था उस रात, फिर रैना को देखने आए हो। ओके, अब ये दो हेडिंग और बची है, इसको भी समझ लीजिए, एक मिनट में आपका हो जाएगा। ए वाइल्ड लवर, एक जंगली, वन मिनट ये प्रॉब्लम फिर हो गई, चलिए ठीक है। ए वाइल्ड लवर मतलब एक जंगली प्यार करने वाला, लवर का मतलब प्रेमी या प्यार करने वाला, मतलब ये थोड़ा उतावला था, मैंने बताया ना, तो यहाँ पर भी वही संसार है उतावले वाला। ओके, वाइल्ड मतलब जंगली, जैसे जंगल के जो जानवर नहीं होते तुरंत टूट पड़ते हैं सोचे विचारे बिना, तो ऐसे ये भी था। Sergius is wild in love and as well as in war, ये वार यानी युद्ध और प्यार लव दोनों में ये जंगली था यानी उतावला था। ऑन द वन हैंड, एक तरफ we find him having higher love with Raina, एक तरफ हम देखते हैं कि ये रैना के प्रति बहुत ज़्यादा प्यार रखता है यानी उसको बहुत ज़्यादा प्यार करता है। ऑन द अदर हैंड, लेकिन दूसरी तरफ वी फाइंड हम देखते हैं हिम उसको फ्लर्टिंग विद लूका, लूका से फ्लर्ट करते हुए, यानी हम लोग पाते हैं जब ये प्ले पढ़ते हैं तो उसमें देखते हैं कि भाई एक तरफ तो ये रैना को प्यार करता है बहुत ज़्यादा, दूसरी तरफ ये लूका से फ्लर्ट करता है यानी उससे भी प्यार करता है। The maid servant, जो कि इसकी मेड सर्वेंट थी, यानी कि लूका कौन थी, नौकरानी थी। He tries to avoid meeting Louka, वो लूका से मिलने की मिलने की अवॉइड करता है। अवॉइड का मतलब ना मिलना, अवॉइड का मतलब त्याग करना, छोड़ देना, मतलब वो चाहता है कि हम लूका से ना मिलें। But he is continually drawn towards her, लेकिन वो लगातार उसकी ओर खींचा आ रहा है, मतलब वो चाहता है, अवॉइड करता है, त्याग करता है कि हम लूका से ना मिलें, क्योंकि वो उसकी नौकरानी थी और नौकरानी से अगर भाई मालिक प्यार करे तो तो वो चाहता था कि हम लूका से दूर चले जाएं, बस बट लेकिन ही इज़ कंटिन्यूअली, कंटिन्यूअली मतलब लगातार, ड्रॉन मतलब खींचा आ रहा था, टुवर्ड्स मतलब की ओर, हर मतलब लूका, लूका की ओर लगातार खींचा आ रहा था, जितना वो दूर जाए उतना ही पास आ जाए। It is only on account of this romantic temperament, ऐसा क्यों था? क्योंकि उसका रोमांटिक टेम्परामेंट था, उसका मिजाज जो था वो थोड़ा रोमांटिक वाला था। That change is that change his attitude towards love as well as life, जिसने उसके एटीट्यूड को लाइफ और लव के प्रति चेंज कर दिया।
ये देखिए हिज होगा यहाँ, इज नहीं होगा, हिज। ओके, मतलब उसका जो रोमांटिक टेम्परामेंट था यानी रोमांटिक वाली जो स्वभाव थी, उसी ने उसके जीवन को चेंज कर दिया और उसके लव के प्रति रवैयों को चेंज कर दिया। मैंने आपको बताया था शुरुआत में ही कि अंत में वो किसकी तरफ, किसके दर्शन को अपना लेता है, किसके विचारों को, ब्लंसली के विचारों को अपना लेता है। ओके, तो यहाँ पर वही मतलब है कि उसके लाइफ और जीवन का जो मिजाज था वो अंत में चेंज हो जाता है। किसके कारण? क्योंकि वो रोमांटिक टेम्परामेंट वाला व्यक्ति था। This is account of the attitude that he marries Louka and not Raina. और यही कारण था, यानी ये रोमांटिक वाली जो चीज़ें हैं, यही, अ, यही चीज़ थी कि भाई वो रै-, रैना से शादी ना करके लुका से शादी कर लेता है। फिर यहाँ लास्ट है कंक्लूज़न है थोड़ा सा, मतलब मैंने इसको थोड़ा समझाने के लिए ना थोड़ा वीडियो ज़्यादा बड़ा हो गया, बाकी है छोटा सा। एट लास्ट अंततः वी सी दैट, हम लोग देखते हैं कि Sergius is very complex character in the play, यानी इस प्ले में सर्जियस बहुत ही कॉम्प्लेक्स यानी मिक्स कैरेक्टर है, मतलब अच्छाई भी है, बुराई भी है और रोमांटिक भी है, सीरियस भी है, सब कुछ है, कॉम्प्लेक्स है, मिक्स्ड है। Major Sergius is very interesting character, बहुत ही इंटरेस्टिंग यानी रुचि वाला कैरेक्टर, हम लोग इस पढ़ने में बहुत मज़ा आता है इसके बारे में। Sergius was created to be the hero of the play, यानी कि इसका निर्माण किया गया था, सर्जियस को एक हीरो के रूप में निर्मित किया गया था। जब जी बी शॉ ने इसको लिखा तो सोचते थे कि ये इसको, इसका हीरो साबित होगा, but he is degraded to the position of the villain, लेकिन वो धीरे धीरे विलन की तरफ चला गया। आप जानते हैं इसका हीरो प्ले का कौन है, एक प्रकार से हम हीरो कहें तो ब्लंसली था, लेकिन वास्तव में हीरो बनाया किसको गया था? जी बी शॉ चाहते थे कि ये हीरो बने सर्जियस, लेकिन ये धीरे धीरे विलन की तरफ चला गया। ओके, मतलब ये सेकंड रैंक इसका आ गया, villain with the second rank, यानी फर्स्ट रैंक को कौन ले गया? ब्लंसली। तो मैंने ब्लंसली का आपको कैरेक्टर पढ़ाया है। तो कभी-कभी ऐसा आ जाता है कि वास्तव में हीरो कौन था, तो वास्तव में हीरो तो ब्लंसली ही था। ओके, क्योंकि भाई हीरो ही हीरोइन से शादी करता है, रैना हीरोइन थी और उसने रैना से शादी किया तो हीरो हुआ ना। तो उम्मीद करता हूँ ये कैरेक्टर आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोनों चैनल को। ओके।